नमस्कार, खोज खबर कार्यक्रम के तहत आज हम बात करेंगे एक ऐसे अनोखे प्रयोग की जो मीडिया में कई सालों से चल रहा है। बिल्कुल अनोखा प्रयोग है जो शुरू हुआ बुंदेलखंड से, वहां से फैलकर यह दिल्ली पहुंचा, इसका दफ्तर दिल्ली है। khabar लहरिया एक बिल्कुल अलग ढंग का प्रयोग है जिसे ग्रामीण महिलाएं, ग्रामीण लड़कियां रिपोर्टिंग के माध्यम से जिंदा रखी हुई हैं। आज khabar लहरिया के जो संपादक हैं कविता, वो हमारे साथ हैं। कविता जी, आपका आ, स्वागत है। कविता शुरू में kavita devi लिखती थी, बुंदेलखंड से आई हैं और अभी हमने जब इनसे बातचीत की तो उन्होंने बताया कि पहचान बुंदेलखंड की इतनी मजबूत है, उसको अपने नाम के साथ आपने जोड़ा है। अब वह लिखती हैं कविता बुंदेलखंडी। सबसे पहले तो मैं आपसे जानना चाहूँगी कि khabar लहरिया जो प्रयोग के तौर पे शुरू हुआ, सबसे पहले एक अखबार के तौर पे आया जिसे बुंदेलखंड की औरतें हाथ से लिखती थीं। जब सबसे पहले मैं आप लोगों की टीम से मिली थी, तकरीबन पंद्रह साल पहले के करीब बात होगी ये, उस समय मैंने देखा था कि हाथ से लिखी हुई लिखा हुआ अखबार था और बहुत ही रोचक लगता था। तमाम महिलाएं उसको हाथ से लिखती थीं, फिर आप उसको बांटने जाती थीं। आज आपका प्रयोग एक डिजिटल न्यूज़ प्लेटफॉर्म के तौर पे है, कैसे देखती हैं अपनी यात्रा आप ये?
आ, तो मैं 2002 से khabar लहरिया में जुड़ी हूँ और टोटल महिलाएं हैं। चूँकि जिस इलाके से khabar लहरिया शुरू हुआ, चित्रकूट ज़िले से, हमने कई उद्देश्यों के साथ में khabar लहरिया की शुरुआत की थी। चूँकि जिन इलाकों से हम हैं, पहली बात वहाँ का जो इलाका है जंगली इलाका है, बहुत बड़े बड़े पहाड़ हैं और डाकुओं का हमेशा से वहाँ पर राज रहा है। आ, पूरा चंबल का इलाका है।
पूरा चंबल का इलाका।
तो यूपी और एमपी के बुंदेलखंड इलाके में अभी khabar लहरिया है। हमें लगा चूँकि उन गांवों में अखबार की पहुंच नहीं थी, सूचना का माध्यम नहीं था वहाँ के लिए, तो हमें लगा कि क्यों ना हम ऐसी चीज़ की शुरुआत करें। पढ़ने का अधिकार तो सब है, जानकारी लेने का अधिकार सबको है।
जी।
जो न्यूज़ें भी थी वो ग्रामीण स्तर की न्यूज़ें, गांव की न्यूज़ें, जो जो हाशिए पर रहने वाले लोग हैं उनकी खबर अखबारों में नहीं आती थी।
जी।
और जो ये पत्रकारिता की दुनिया है ये मर्दों की दुनिया मानी जाती है, महिलाओं की दुनिया नहीं मानी जाती, क्योंकि ऐसा मानना है जो मर्द है उनका कि महिलाएं ये काम को नहीं कर सकती। तो हमें लगा कि चोट पहुंचाना ज़रूरी है। हम ऐसे आ, काम में, हम ऐसे जगह पर हम रखना चाहते हैं कदम कि हम दुनिया को बता सकें कि हाँ महिलाएं भी ये कर सकती है। तो हमने महिलाओं को पत्रकारिता के क्षेत्र में उतारा और हमने मतलब ऐसे ऐसे गांव की हमने रिपोर्टिंग करी जहाँ पर कोई मीडिया उस टाइम पे नहीं जाती थी।
हम्म, हम्म, हम्म।
2002 की मैं अगर बात करूँ, 2002 से लेकर के 2012 तक, 15 तक में, और अभी भी मैं अभी नहीं कहूँगी कि लोग जाते, क्योंकि अभी भी लोग नहीं जाते, अब सोशल मीडिया का ज़माना हो गया है तो थोड़ी बहुत इस तरह का हो जाता है। तो हमने शुरुआत करी और हमें लगता है कि जिस तरह की रिपोर्टिंग khabar lahariya करती है और की है शुरू से, वो शायद बाकी और जो हमारी मीडिया है, मेन स्ट्रीम मीडिया में वो चीज़ें नहीं आती हैं। और ये ज़रूरी है ग्रामीण इलाकों के लिए और सबके लिए कि जो चीज़ें आनी चाहिए आपकी ग्रामीण लेवल की, दलितों की, आदिवासियों की, मुसलमानों की, गांव में क्या हो रहा है, किस तरह की समस्याएं गांव में चल रही हैं, उन चीज़ों को जब तक हम लिख करके सरकार तक, समाज तक उस बात को नहीं पहुंचाते हैं तो उसकी आवाज़ वहीं पर सीमित रहती है।
जी। तो अभी इस समय जब हम बात कर रहे हैं 2019 में, अभी कितना फैलाव है, कितने लोग आपके, सबसे पहले तो कितने लोग हैं, कितनी महिला या लड़कियां पत्रकार के तौर पे, रिपोर्टर के तौर पे किन इलाकों में हैं आपके पास अभी?
देखिए, जब शुरुआत हुई थी चित्रकूट ज़िले से हुई थी और कुछ सीमित महिलाएं थीं। धीरे धीरे जब khabar lahariya आ, की उन्नति होती गई, क्योंकि दो पेज का अखबार था, ब्लैक एंड वाइट था उस टाइम पर, मंथली अखबार था। जब जब हमारा पेपर मार्केट में गया, लोगों तक गया, अच्छा लगा, तो फिर धीरे धीरे साइकिल से नहीं, पैदल पहुंचाते।
आप लोग साइकिल साइकिल से पहुंचाते भी थे उसको, पैदल भी जाते थे? हाँ।
साइकिल कहाँ होती थी, जितने रिपोर्टर्स थे उनके घर में इतना पैसा नहीं था कि आप साइकिल भी खरीद सकते हो।
हम्म।
तो चार चार छः छः किलोमीटर पैदल अभी भी चलते हैं और पहले भी चल के हम लोग गांव तक पेपर, दो रुपए का पेपर होता था, उसको पहुंचाने के लिए जाते थे, रिपोर्टिंग के लिए जाते थे।
हम्म।
तो चित्रकूट ज़िले से शुरुआत हुई, फिर धीरे धीरे जैसे जैसे अखबार लोगों ने पढ़ा, उनको लगा हमारी खुद की भाषा है, बड़े अक्षरों की लिखावट है, महिलाएं हमारे गांव की खबरों को निकालने, लोगों ने सीने से लगाया कि हमारी खुद की भाषा है, अखबार है।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
तो फिर धीरे धीरे जो अगल बगल के ज़िले थे वहाँ से मांग बढ़ने लगी। लोग एक एक कॉपी अपने गांव में ले जाते थे, झुंड में पढ़ते थे और उनको बड़ा अच्छा लगता था। तो फिर बांदा में, फिर महोबा में मांग हुई, फिर झांसी, फैजाबाद, मन मतलब पूरे जब ये मांग हुई तो हम फिर कुछ कुछ दिनों में अपने एडिशन को फिर लॉन्च किए। और अभी हमारा यूपी और एमपी के इलाकों में khabar lahariya है और लगभग चालीस लोगों की टीम है। और जो
40 लोगों की टीम इन दोनों इलाकों, मतलब पूरा बुंदेलखंड, यूपी और madhya pradesh का जो बुंदेलखंड है इसमें है।
जी हाँ हाँ जी जी जी।
तो ये 40 जो लोग हैं, इनका कैसे आपने चुनाव किया, क्या खबरें आप इनसे कहती हैं कि ये खबरें आपको दें?
देखिए, प्रोसेस ऐसा है कि अब चूँकि ये प्रिंट मीडिया से 2015 में हम डिजिटल हो गए हैं, तो जो हमारी रिपोर्टर्स हैं उनका चयन कैसे करते हैं, तो बेसिकली जब हमको भर्ती करना होता है, जब हमको दूसरे ज़िले में जाना होता तो ऐड भी देते हैं, प्रचार करते हैं लड़कियों को और महिलाओं को भर्ती करने के लिए, या पम्पलेट छपाते हैं, हमारे पास एप्लीकेशन और फ़ोन आते हैं, फिर हम उनको बुलाते हैं, फिर उनका इंटरव्यू करते हैं, फिर उनकी जब चयन हो जाता है तो बेसिक ट्रेनिंग होती है पत्रकारिता की, फिर इनको फील्ड में विजिट दिया जाता है, फील्ड की ट्रेनिंग होती है, तीन महीने तक ट्रायल में रखते हैं, तो पूरा जो प्रोसेस है ट्रेनिंग का और अनुभव क्या है।
जी। जो मीडिया मीडिया जिस तरह से काम करता है उसी तरह से आप ट्रेनिंग करती हैं।
नहीं, बाकी मीडिया ऐसे काम नहीं करता है। जो मेरे यहाँ के पत्रकार हैं, किसी को पत्रकारिता की ट्रेनिंग नहीं मिलती है, जहाँ तक मैं जानती हूँ।
हम्म।
लेकिन जो मेरे रिपोर्टर्स हैं, हम उनको बाकायदा पत्रकारिता क्या है, कैसे पत्रकारिता को करना है, पत्रकारिता के नियम क्या होते हैं, आप रिपोर्टिंग कैसे करेंगे, आपका बर्ताव क्या होना चाहिए, ये सारी चीज़ें हम पहले सिखाते हैं। आज अगर अंतर है khabar lahariya की रिपोर्टिंग में, उद्देश्यों में, तो मुझे लगता है ये जानना हर पत्रकार के लिए ज़रूरी है। क्योंकि जो मैं आज बाकी मीडिया की रिपोर्टिंग देखती हूँ, जब पढ़ती हूँ, मैं देखती हूँ कि उनको नहीं पता कि अगर एक महिला के साथ में रेप जैसे की घटना होती है तो उसका नाम ओपन नहीं करना है, उसका फेस नहीं दिखाना है, उसका एड्रेस नहीं बताना है। सीधे वो शूटिंग करते हैं और जाके फेसबुक में अपलोड करते हैं, महिला भी दिख रही है और उसका नाम है, गांव है, परिवार वाले सब कुछ है।
परिवार वाले सारे सब देख रहे हैं। हम्म।
तो हमें लगता है ये चीज़ें हैं जो पत्रकारिता के अंडर में आती हैं, जिन चीज़ों को हमें नहीं करना वो हर पत्रकार को जानना ज़रूरी है, जो नहीं है। तो हम सब कुछ हमारी ट्रेनिंग जो इंटरनेट की ट्रेनिंग है, कैसे यूज करना है, खबर को कैसे लिखना है, खबर क्या होती है, खबर तो सब चीज़ जितनी एक बेसिक ट्रेनिंग होती है।
कभी तकरीबन कितनी खबरें आपके पास आती हैं और खबरों का नेचर क्या होता है, किस चीज़ पे खबरें ज़्यादा आती हैं khabar lahariya की टीम के पास?
ये हमारी पूरी प्लानिंग होती है, तो हर तरह की खबरें आती हैं, मतलब इसमें कोई बंधन नहीं है। आ, तो हम महिलाओं के ऊपर भी रिपोर्टिंग करते हैं, चाहे हिंसा के केसेज हों, चाहे कोई महिला अगर तरक्की करती है, पर्या
अभी मैंने देखा पर्यावरण पे काफ़ी खबरें थी, जहाँ पे वहाँ पे माइन लगा हुआ है और पत्थर गिर रहे हैं,
तो हर मुद्दे की रिपोर्टिंग है हमारे में। देखिए, bundelkhand के जो मूलभूत सुविधाएं होनी चाहिए, जिनकी ज़रूरत है और उसकी सुविधाएं अगर लोगों को नहीं मिल रही है, उस पर आवाज़ उठाना, ग्रामीण मुद्दों की खबर, चाहे विकास की हो, चाहे नरेगा की हो या सरकारी योजनाएं जो अच्छे से लागू नहीं हुई उन पर सवाल उठाना, उन पर उनका भंडाफोड़ करना, चाहे खनन का मामला जैसे आप बताएं तो पर्यावरण है और क्या कहते हैं जो महिलाओं के ऊपर होने वाली हिंसा है, सरकार की योजना है, कुछ अच्छी न्यूज़ है, गुड न्यूज़, लोकल हीरो कौन से हैं, फील गुड में क्या हो रहा है, राजनीति में क्या चल रहा है। हमारे यहाँ की राजनीति को जब दिल्ली में या बड़े ही स्तर पर जब कोई मामला होता है तो हम उसको अपने लोकल स्तर से जोड़ करके उसी का कवरेज भी करवाते हैं। तो कई ऐसी मतलब कोई भी ऐसा बीट नहीं है और हमारे शो भी अलग-अलग चलते हैं। तो खाना शो चलता है तो खाना खजाना से जुड़ी हुई चीज़ें हैं, मेरा अपना शो चलता है तो उसमें मेरा ओपिनियन है, राजनीति का शो है, फिल्मी दुनिया है, तो हर तरह की चीज़ें शामिल हैं।
सारी की सारी चीज़ें रहती हैं। हाँ। सबसे ज़्यादा मुश्किलें क्या आई? जैसे मान लीजिए आप खान पे बात करती हैं, आप आपके यहाँ बात ये होती है कि अनाज नहीं बट रहा, जिस तरह से अनाज आना चाहिए, जो लोकल समस्याएं हैं, दिक्कतें सबसे ज़्यादा क्या आती हैं? और लड़कियां और महिलाएं उस इलाके में रिपोर्टिंग करने जाती हैं तो क्या दिक्कतें आती हैं?
मुझे लगता है दिक्कतें शुरू से भी रही हैं और दिक्कतें अभी भी हैं। दिक्कतों का और चुनौतियों का जो स्तर है वो चेंज हो गया है। मतलब एक ज़माना जब शुरुआत किया था तो लोग पत्रकार ही नहीं मानने के लिए तैयार थे, महिलाएं पत्रकार हो ही नहीं सकती हैं, ये महिलाओं का काम ही नहीं है। वो भी उनके गांव की महिला, दलित महिला, आदिवासी महिला, मुसलमान महिला, ये कैसे गांव के ऊपर सवाल, पंचायत के ऊपर सवाल उठा सकती है। तो खैर हमने बहुत जूझा, बहुत लड़ाइयाँ लड़ी समाज से, सरकार से, विभाग से और जो नेता मंत्री हैं, मतलब हर स्तर पर हमारे ऊपर सवाल उठते गए और हम जम के उसमें लगे रहे और हम खबरें छापते रहे। तो दिक्कतें अभी भी हैं, लोग चाहते हैं, क्योंकि लोग अब डरते हैं एक तरह से, क्योंकि जिस तरह की रिपोर्टिंग khabar lahariya करती है, आवाज़ उठाती है, शायद ये बहुत बड़ी हिम्मत और ताकत चाहिए किसी के खिलाफ बोलने के लिए, लिखने के लिए। चीन क्या शब्द, चिकनी चुपड़ी नहीं करते हैं उसके लिए। आ, तो चुनौतियाँ कई बार लोगों को लगता है जब हम जाते हैं और अलग-अलग के लोग व्यक्तिगत में या ट्रोल करना सबसे बड़ी चुनौती हमारे लिए होती है।
हम्म
खबर लेकर के आते हैं या जब खबर पब्लिश होती है तो ऑनलाइन सीधे उस पर ट्रोलिंग होने लगती है, सवाल जवाब होने लगते हैं। तो आ, मुझे लगता है कि हम सब चीज़ को झेल रहे हैं और हमने झेला है तभी हम यहाँ तक पहुँच पाए हैं।
हम्म।
और चुनौतियाँ हैं और बनी रहेंगी, वो चुनौतियाँ कभी ख़त्म नहीं हो सकती हैं।
और अभी khabar lahariya ने अपनी जगह लंबे समय में बनाई है, जैसे चमेली देवी पुरस्कार भी khabar lahariya को मिला। अभी भी अभी तक जो बिल्कुल अनदेखी रिपोर्टर्स थी वो भी सामने आई हैं, आपने अपनी जगह बनाई है, तो वो देख के कैसा लगता है आपको? अभी आप शाहरुख खान के साथ भी एक प्रोग्राम में आ रही हैं।
मुझे बहुत अच्छा लगता है अब जब मैं इतनी बड़ी दुनिया को देखती हूँ जिसको मैंने कभी नहीं सोचा था, क्योंकि दो पेज का अखबार ब्लैक एंड वाइट और धीरे धीरे मतलब उसकी आ, उसकी सीमाएं, उसका दायरा बढ़ता गया, ज़िले बढ़े, अलग अलग भाषा में हुआ, फिर रंगीन हुआ, फिर अब डि, डिजिटल हो गया है। तो जिस तरह की उन्नति और जैसे मांग हुई लोगों की, तो वो बढ़ोतरी मुझे लगता है जि, जिस तरह से हम लगे रहे। सबसे बड़ी बात है कि डरना नहीं है आपको, आपको कितना भी हमको डराया गया, धमकाया गया, लेकिन हम नहीं डरे, हम डटे रहे, हम पीछे नहीं हटे। और ज़रूरी है आप उन्नति तब कर सकते हो, आप आगे तब बढ़ सकते हो जब आप एक तरह से निष्पक्ष रूप में काम करते हो। जो चीज़ चाहिए वो चीज़ आप दे सकते हो। हमने ऐसी ऐसी रिपोर्टिंग जब करी, गांव की खबर निकाली जहां पर कुछ भी नहीं है, आज़ादी के बाद भी अगर वहाँ पर मीडिया नहीं गई, अगर वहाँ पर प्रशासन के लोग नहीं गए और हम गए तो गांव के लोगों ने झुंड के झुंड हमें घेर लिया। उनको लगा कौन सी बाला हम यहाँ आ गई, कौन है। और उन्होंने जब अपने मुंह से बताया कि कोई नहीं आया और लोगों की इतनी समस्या, इतनी मुसीबतें, तो हमें लगा कि इस दौर में आ, मीडिया का होना या किसी ऐसे माध्यम का होना बहुत ज़रूरी है कि जो हमारा गांव है, जो हमारा ग्रामीण है, जहाँ से हमको सब कुछ मिलता है, उसकी आवाज़ को बाहर पहुंचाना ज़रूरी है।
हम्म।
वो हमारे लिए सबसे बड़ी उपलब्धि रही है।
हम्म। तो दबाव तमाम रहे, लेकिन अभी भी आपकी टीम अगर 40 महिलाओं की, लड़कियों की टीम है जो ज़मीन से रिपोर्टिंग कर रही है, जिसको आपने स्मार्टफोन दिए हैं और जो वहाँ से रिपोर्टिंग करती है, तो ये अपने आप में तस्वीर तो काफ़ी bundelkhand की जिस तरह की तस्वीर दिल्ली में रही है अब तक, तो उसमें तो बहुत तब्दीली आई होगी तब से लेकर अब तक, बहुत बदलाव हुआ होगा। लोगों ने इन रिपोर्टर्स को अब रिपोर्टर के तौर पर देखना।
मुझे याद है, हाँ, मुझे याद है कि शुरुआत में जब लोग रिपोर्टर्स नहीं मानते थे, पत्रकार जब गांव में जाते थे लोग कहते थे कि महिला नहीं पत्रकार हो सकती। कई बार लोग खबरें नहीं बताते थे तो चले आते थे, लेकिन दोबारा जाते थे, तिबारा जाते थे, तो हम इतना डटे रहे। जो तस्वीर बदली, मुझे याद है कि जब हम महिलाओं को पत्रकार बनाने के लिए ढूंढ रहे थे, उस टाइम पे हमको पढ़ी लिखी औरतें नहीं मिल रही थीं, तो बड़ी ही उससे हमने औरतों को निकाला। तो कोई पाँचवीं पढ़ी है, कोई सात तक पढ़ी है, कोई पढ़ी ही नहीं है, नौ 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 साक्षर है। तो हालांकि हमने उनको बुलाया, हमने उनको ट्रेनिंग दिया। जब हमने उनको बुलाया, उनके जानकारी का स्तर इतना बढ़िया था कि गांव में जो मुद्दे चल रहे हैं, जो जानकारियाँ चल रही हैं, और हमने उनको दिया।
हम्म हम्म हम्म।
जब प्रोडक्शन होता था, महिलाओं को लिखना नहीं आता था कि अगर लिखना तो अपनी खबरों को इतना जज्बे के साथ में गांव के मुद्दों को जो भी चल रहा है बताती थी और हम उसको लिखते थे। आज जो मैं उन जब महिलाएं आई थी, राजनीति की कोई भी समझ नहीं थी, प्रधानी का चुनाव क्या होता है, वोट किसको कहते हैं, विधायक कौन होता है, सांसद कौन होता है। अब गांव की औरत को आप लेके आओगे जो कुछ भी नहीं जानती, चार दीवारी में बंद है। हमने सबको ट्रेनिंग दी, हमने राजनीति की ट्रेनिंग दी, आ, आ, जो सोच है समाज के प्रति नारीवादी की, हमने उसकी दी, पितृसत्तात्मक क्या सब चीज़ की जब ट्रेनिंग दी और वो बदलाव जब मैं अपनी टीम के ऊपर देखती हूँ, जब अब चुनाव होते हैं, हमारे पत्रकार धड़ल्ले से रिपोर्टिंग करते हैं, मस्त रिपोर्टिंग करते हैं, जा कर के औरतों की इंटरव्यू करते हैं, नेता विधायक की इंटरव्यू करते हैं, और ख़ास तौर पे
हम्म, खासतौर से इस बार चुनाव में मैंने देखा कि खूब आपकी टीम सक्रिय थी,
खूब जमकर रिपोर्टिंग हुई। अभी हरियाणा में चुनाव हुआ, वहाँ पर हमारे पत्रकार गए, सीधी लाइव किए। तो मतलब खुद की जो आत्मविश्वास है, जो खुद की क्षमता है, उसमें बहुत वृद्धि हुई है रिपोर्टर्स के उसकी वजह से। और उन्होंने अपनी ज़िंदगी में काफ़ी बदलाव देखे हैं, अपनी शिक्षा में, अपने बच्चों को पढ़ाने में, अपना खुद का घर चलाने में। तो जो नारीवादी जो सशक्तिकरण है, वो जो टीम में महिलाएं जुड़ी हैं, उनको बहुत ताकत मिली है इस चीज़ से।
चलिए, बहुत बहुत बधाई आपको, ये प्रयोग चलता रहे और कम से कम bundelkhand की धरती से ये जो ग्रामीण रिपोर्टिंग, ग्रामीण रिपोर्टिंग और वो भी ग्रामीण महिला रिपोर्टिंग है, ये मुझे लगता है अपने आप में बहुत नायाब है, बहुत ही अनूठा प्रयोग है और इतने लंबे समय से चल रहा है और इतनी बड़ी टीम आपकी है, तो इसके लिए आपको बधाई। और अलग ढंग की रिपोर्टिंग को जगह ज़रूर मिलनी चाहिए, कम से कम मेन स्ट्रीम पत्रकारिता में हम जो देखते हैं, जिस तरह से मुख्य धारा की जो पत्रकारिता है उसमें ये सारे सवाल जो khabar lahariya उठाती है, ज़मीन से रिपोर्ट कर रही है, ये बिल्कुल गायब हैं। तो आपका दबाव बना रहना बहुत ज़रूरी है, khabar lahariya का बना रहना और और ज़्यादा दिनों दिन मजबूत होना बहुत ज़रूरी है।
हमें लगता है कि।
बहुत बहुत शुक्रिया NewsClick से बात करने के लिए। मीडिया के बारे में हम जब भी बात करते हैं तो अक्सर हमें दिखाई देता है कि एक अलग ढंग का माहौल बनाया गया है, पीआर मीडिया बन रहा है, गोदी मीडिया बन रहा है, मोदी मीडिया बन रहा है। ऐसे में ग्रामीण रिपोर्टिंग और वह भी महिलाओं द्वारा रिपोर्टिंग जो चल रही है उसे सलाम करना ज़रूरी है, उसे पहचानना ज़रूरी है और उसे जगह देनी ज़रूरी है।